अस्सलाम वालेकुम। आज banoqabil का पेपर था, आप लोगों ने देख आ, दिया होगा और उम्मीद है बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा पेपर दिया है। अभी तक तो बहुत अच्छे फीडबैक आ रहे हैं मेरे पास और बहुत तारीफ़ें भी आ रही हैं कि मिस आपने बहुत अच्छा करवाया। तो थैंक यू सो मच आप लोग के इतने प्यार का, सपोर्ट का। और आ, बस अभी अगर रिज़ल्ट जब भी आएगा तो इंशाल्लाह हम अपने चैनल पर लाइव आकर आप लोग को आपका रिज़ल्ट बताएंगे, जैसा कि हमने आ, उसमें किया था आईटी के कोर्स में कामरान टेसोरी साहब के। तो आप लोग को बस अब दुआएँ करनी है कि आप लोग की सिलेक्शन हो जाए। ओके, और आज की मेरी इस वीडियो का मकसद ये है, और जो अभी हमारे न्यू व्यूवर्स हैं सुनने वाले, जो अब नेक्स्ट banoqabil का देना चाहते हैं तो उनके लिए ये पास्ट पेपर हो जाएंगे। और जो न्यू वाले हैं जिन्होंने अभी देखा रहा हैं पेपर, ये बिल्कुल अभी अभी लेटेस्ट अपडेट है, अभी अभी पेपर हुआ था, तो मैं उसके ही आपको आंसर बताऊंगी, कि मतलब कीज़ बताऊंगी आपको। तो आप गौर से देखिएगा इस वीडियो को, देखिएगा कि आपके कितने सही हुए हैं या कितने गलत हुए हैं। ओके, सो काइंडली एंड तक वॉच कीजिएगा। सबसे पहला जो हमारा एमसीक्यूज़ है, the sum of angles of triangle is 180। देखिए मेरे मोस्टली मैं बताऊं आपके मेरे 80% एमसीक्यूज़ लगे हैं, बिकॉज मैंने बहुत सारे पास पेपर करवाए थे, आपने देखा होगा। अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तो आप लोग ने फ़ौरन से कर लिए होंगे। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 2 की जानिब। दी मॉड ऑफ, ये देखें इसका मैंने आपको बता दिया था मॉड कैसे निकालते हैं, जो ज़्यादा मतलब आ रहा होता है डेटा में तो वो होता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। अब चलते हैं हम इसमें half of diameter is called. देखें मैंने आपको बताया था डायमीटर के हाफ को क्या कहते हैं, रेडियस। और मैंने आपको ये भी इसका फॉर्मूला भी बताया था कि कैसे लिखते हैं, मैं अभी बता देती हूँ आपको। T is equal to two R, यही बताया था ना आपको। और हाफ कैसे करेंगे, हाफ क्या होता है, वन डिवाइड बाई टू, इसको हाफ बोलते हैं ना, तो हमें ये लाना है। अब क्या करेंगे, ये नीचे आ जाएगा तो डी डिवाइड बाई टू, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, और करके मैं लिख देती हूँ, ये हाफ हो गया ना, डायमीटर का हाफ किसके बराबर होगा, रेडियस, ऐसे भी लिख सकते हैं हम। ओके, तो ये इस तरीके से होगा, मैंने आपको पहले ही बताया था। अब चलते हैं हम एमसीक्यूज नंबर 4 की जानिब। एमसीक्यूज 4 क्या है, in a equilateral triangle each triangle is of, देखें ये भी मैं आपको करवा चुकी हूँ अपने पास पेपर में, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 60 डिग्री। ओके, अब चलते हैं एमसीक्यूज नंबर 5 की जानिब। अब इसका आंसर मैं बता चुकी हूँ कि greater than x greater than और इज इक्वल टू 6 मीन क्या है, ऑप्शन डी करेक्ट है। ओके, अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 6 की जानिब। Which of the following triangle have the same side length, वो कौन सा ट्रायंगल होता है जिसकी साइड क्या होती हैं, सेम होती हैं। और ये भी बता दिया था मैंने कि उसका नाम होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल, जो कि ऑप्शन सी में हमारे यहाँ मौजूद है। ओके, साथ साथ आप देखते जाइएगा कि कितने अभी तक आपके सही हुए हैं और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब चलते हैं हम एमसीक्यूज नंबर 7 की जानिब। देखिए यहाँ पर आपको कुछ गिवन है, इस इज कॉल्ड अ क्वाड्रेटिक, तो बताया था फॉर्मूला, ऑप्शन बी करेक्ट है, ये क्वाड्रेटिक फार्मूला है।
अब चलते हैं एमसीक्यूज नंबर 8 की जानिब। 8 क्या है? The sum of two complementary angle. ये तो कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री के तो मैंने आपको बहुत क्वेश्चंस करवाए हैं, तो ये तो आप सही करके आए होंगे उम्मीद है मुझे। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी 90 डिग्री। अब चलते हैं हम एमसीक्यू नंबर 9 की जानिब। The line touching at a point is called a, ये भी बता दिया था, वो सर्किल बनाया था मैंने, डायग्राम बताई थी, आपको याद होगा। उसके बाद करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी टेंजेंट। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 10 की जानिब। An angle with measure greater than 90 degree is called obtuse angle. Option A correct है। अब चलते हैं 11, the symbol parallelogram is use for dash in a flow chart. किसके लिए यूज होता है? इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। आप अपने, अ, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि कितने करेक्ट हुए हैं। ओके, और आई थिंक गर्ल्स का अलग था, तो वो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा मुझे इंस्टाग्राम पे, मैं लिंक दे दूँगी। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 12 की जानिब। A computer program is a collection of task, computer programs या इंस्ट्रक्शन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। अच्छा, अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 13 की जानिब। The process of remaining error from a computer program is known as, तो इसका था डीबगिंग। ओके, अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 14 की जानिब। The device converting soft copy into hard copy, ये होता है प्रिंटर। ऑप्शन डी करेक्ट है। Software are protected under, 15 MCQs है, तो इसका क्या होगा? कॉपीराइट। नंबर 15 क्या है? RAM is protected under, option A copyright. चलते हैं रैम इज, uh, 16 एमसीक्यू की जानिब से। रैम इज लोकेटेड, तो कहाँ मौजूद होता है? मदरबोर्ड में। दोनों, uh, जो कंप्यूटर मेमोरीज होती हैं रैम और रोम, तो दोनों कहाँ मौजूद होती हैं? मदरबोर्ड में। अच्छा, जिनका, अ, अच्छे मार्क्स नहीं आए, आप लोग को लगता है हमारा अच्छा पेपर नहीं हुआ, वो फिक्र ना करें। मैंने आपको बताया था सैलानी का भी बहुत बेहतरीन प्रोग्राम है, वहाँ पर बहुत, अ, तरीके से बहुत मैनेजमेंट उनकी बहुत अच्छी होती है, वो जो एग्ज़ाम लेती हैं वो बहुत अच्छा होता है, तो आप वो भी ज़रूर दीज-, अ, दीजिएगा, उसकी भी मैं सारी आपको डिटेल बताऊंगी इंशाल्लाह। ओके, इसी चैनल पर, और प्रिपरेशन भी करवाऊंगी, तो टेंशन नहीं लीजिएगा। अभी आप लोग कराची वालों के लिए तो बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं। अब चलते हैं एमसीक्यू सिक्स सेवनटीन की जानिब। Computer consist of, so all of these आएगा इसका। अब 18 क्या है? COBOL and Java are example of COBOL and Java, ये किसकी एग्जाम्पल है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की, और कोबॉल, अ, और इसके साथ पाइथन। नंबर 19 क्या है? Both physical and logical address are different, option A correct है। अब चलते हैं हम 20 की जानिब। Smallest unit in a digital system byte, इसका ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अब चलते हैं हम एमसीक्यूज नंबर, अ, 21 की जानिब। Which symbol is use to write formula in M S Excel, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? C is equal to. MCQ number 22 क्या है? Every H T M L file is a text, okay, option D correct है। 23 क्या है? Computer user writes the program in this language, किस लैंग्वेज में computer user program, computer user जो है किस लैंग्वेज में राइट करते हैं, तो वो कौन सी है आप बताएं। ये तो मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, इसका ऑप्शन क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 24 की जानिब। Pictorial representation of a computer program, option D correct है। ओके, अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि रिजल्ट भी इस चैनल पे आएगा तो आपको फ़ौरन, अ, नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब चलते हैं collection of a raw fact and figure, ये क्या है, इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, डेटा। अब चलते हैं 26 की जानिब। W W W stands for world wide web, option C. Okay, option C correct है। चलते हैं 27 की जानिब। Which of the following storage device, तो स्टोरेज डिवाइस ये तीनों ही हैं, floppy disk, optical disk, hard disk and all of these, option D correct है। चलते हैं एमसीक्यू 28 क्या है, it is a volatile memory, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन डी रैम। ओके, अब चलते हैं 29 की जानिब। Internet protocol include, option B correct है, T C P and I C P. और ओके, चलते हैं 30 की जानिब। Computer web pages are written in type of a language, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है देखते हैं यहाँ, हाइपर टेक्स्ट, ओके, या मल्टीमीडिया असेंबली या फिर हाइपरलिंक, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए हाइपर टेक्स्ट। अच्छा, who is the founder of computer, ये तो पता है चार्ल्स बेबेज। अब चलते हैं 32, the brain of any computer system is CPU, option B correct है, बहुत बेसिक सवाल है ये तो। अच्छा, 33, which device is required for internet connection, तो इसका क्या होगा, modem. Okay, option B correct है। अब चलते हैं हम 34 की जानिब। ऑल कोल्ड ड्रिंक्स और soft drinks in this, all cold drink and soft drinks contain this acid, option B carbonic acid. देखें यहाँ से देखें बी और ऊपर भी मॉडेम बी था, तो लाइन से बी बी करेक्ट आ रहे हैं अभी तक 31 से लेकर। अच्छा, अब चलते हैं 35 की जानिब। It is a good conductor of electricity, so graphite है इसका आंसर, सी ऑप्शन। अब चलते हैं 36 की जानिब। 36 क्या है, it is use in the manufacture of inks, polish, carbon papers, तो ऑप्शन डी करेक्ट है, carbon black. Option M C Q 37, it is the lightest particles of atom, तो एटम में सबसे लाइटेस्ट पार्टिकल कौन सा होता है, इलेक्ट्रॉन, जो कि क्या रिवॉल्व करता है न्यूक्लियस के। अब चलते हैं 38 की जानिब। Oxygen was discovered by Priestley, option A correct है, जे प्रेस्ले। अब 39 क्या है, the most common element in earth crust is oxygen, option A correct है। ओके, अब चलते हैं 40 की जानिब। The star is a, the sun is a star, 40 का जो ऑप्शन है ए करेक्ट है। ओके,
ऑप्शन ए करेक्ट है, गॉडविन ऑस्टिन। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 48 की जानिब। Second highest glacier of Pakistan, तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन डी ऑप्शन बी करेक्ट नहीं है, इसका आंसर ऑप्शन डी है, नन ऑफ दीज। काफ़ी बच्चों ने यही लगाया होगा, मगर इसका आंसर क्या है? Option D, none of above. Okay, अच्छा 48 का मैंने बता दिया। अब 49 का क्या है? सेकंड लास्ट है ये, Pakistan steel mills is located in Karachi. Okay, इस ऑप्शन भी करेक्ट है। अब चलते हैं हम लास्ट की जानिब। अ, देखें आप लोग जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली सब्सक्राइब कर दें और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिएगा, वहाँ पर रिज़ल्ट भी अनाउंस मतलब जैसे ही आएगा मैं आपको न्यूज़ अपडेट दे दूँगी और हम लोग लाइव भी आएंगे इंशाल्लाह, तो फिर आप ज़रूर देखिएगा, वहाँ पर अपना रिज़ल्ट आप टाइप कीजिएगा चैट में और आपको रिज़ल्ट वहाँ पर मिल जाएगा। ओके, अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 50 की जानिब। Cave Hira is in mountain, गार हिरा किस माउंटेन में है? तो ऑप्शन भी करेक्ट, करेक्ट है, अन्नूर। ओके, सो ये अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और ये बताना मत भूलिएगा कि आपके कितने करेक्ट हुए हैं। ओके, सो अल्लाह हाफिज़।